बच्चों आज के इस हिंदी के वीडियो में सभी का स्वागत है आज हम लोग कक्षा आठ की हिंदी की पूरग पुस्तक भारत की खोज का तीसरा अध्याय जो पिछले वीडियो में शुरू किया गया था उसकी बारे में मुख्य बातें जानेंगे तो उसमें हम लोगों ने यहां तक किया था कि किस प्रकार जो वेद हैं वो हमारे सबसे प्राचीन ग्रंथों में हैं और जो प्राचीनतम अभिलेख हैं धर्म ग्रंथ हैं और पुरान हैं ये सभी जो है प्राचीनतम एतिहासिक ग्रंथ माने जाते हैं और सिंदु घाटी की से पहले जो है वो वेद को सबसे प्राचीन गरंथ माना जाता था और वैतिक काल के निर्धारन में भी विद्वानों का अलग-अलग मत है और रिगवीद की रचनाओं का समय इसा पूर्व पंद्रह सो मानते हैं तो इस प्रकार भारतिय वेदों पर भी इरान की पूरी चाप है और माना जाता है कि आरे अपने साथ उसी कुल के विचारों को लाए जिससे की इरान में अवेस्था धार में गरंथ की रचना हुई थी और वेदों और अवेस्था की भाषा में भी समानता है अवेस्था की रचना इरान में हुई थी तो इस तरह से जो सबसे प्राचीन ग्रंथ है वो है वेद और वेद की उत्पति विदधातु से होती है जिसका अर्थ होता है जानना और वेद का सीधा जमन्द है अपने समय के ज्ञान का संग्रह करना हम इसमें मूर्ति पूझा और देव मंदिरों के लिए कोई अस्थान नहीं है वेद यानि रिग्वेद मानो चाती की सबसे पहली पुस्तक है इसमें मानो मन के आरंबिक उद्गार मिलते हैं खावि प्रवाह मिलता है और प्रकृति की सौंदर्य कावर्णन और उसके रहस्य कावर्णन इसमें मिलता है और इन सब बातों के आधार पर ये कहा जा सकता है कि भारत की संस्कृती जीवन्त संस्कृती थी न कि पारलो किक्ता में विश्वास करने वाले भारती संस्कृती के संदर्व में भारती और पश्मी विद्वानों के बीच अलग-अलग मत हैं और नहरोजी का मत था कि भारत का प्राचे नितिहास तो उन्नत वविक्सित है लेकिन गुलामी की जंजीरों में जकरने पर भारतीयों के विचारों में भी परिवर्तन आ गया कि तीन-चार हजार वर्षों से यह लगातार अपने संस्कृती को अपनाई हुए है वह समय समय पर हुए परिवर्तनों के बावसूत बनी हुई है यहां का साहित दर्शन, कला, नाटक, जीवन के तमाम क्रियाकलाप, विश्व की दृष्टी के अनुरूप चलते हैं और इ उपनिशद जो की आट सो इस्वी इसापुर्व के लगभग माना जाता है उपनिशदों से आर्यों के विशाय में काफी जानकारी मिलती है और व्यक्तिवाती दर्शन के लाब और हानिया यहां पर जो है उपनिशदों पर इस बात पर जोड़ दिया गया है कि विकास करने के लिए मनश्चे का शरीर, स्वस्त और मन का स्वाइश होना जरूरी है और इसके साथ इन दोनों का अनुशासित होना भी जरूरी है और भौतिकता वाद के बाद जो कोटिल द्वारा लिखे गए अर्थशास्त्र में जो जिसमें की दार्षनिक सिध्धान्तों का वर्णन है इसकी रचना इसापुरो चौथी शताप्ती में हुई थी और भारत में जो है बहुत भौतिक वादियों ने भौतिक वाद का मतलब है जो सुख सुविधाओं को विरोध किया और वे पुरानी विवस्था से निकल कर स्वेम को मुक्त करना चाहते थे जो प्रमाण हमें प्रत्यक्ष रूप में दिखाई नहीं देता वे कार्पनिक देवी देवतां की पूजा में विश्वास नहीं रखते थे और न स्वर्ग है और न नरक है और नहीं शरीर से अलग कोई आत्मा है जीवन की वास्त्विक्ता सत्ता ही उनके समक्ष सत्य थी तो इस तरह से बहाकाव इतिहास और ये सभी जो है ये भारति इन इतिहासिक ज्यान की कमी के कारण जो है जनता ने अतीत के विशह में अपनी सोच का निर्मान पीड़ी दर पीड़ी म और इससे लोगों को एक मजबूत और टिकाओ संस्कृतिक प्रिष्ट भूमी मिल गए थी और महाभारत जो है ये एक ऐसा विशाल भंडार है जिसमें अनेक अनमोल चीजें ढूंडी जा सकती है इसमें सच्चाई आत्मसयम तपस्या उदारता अहिंसा धर्म का निरंतर पा और महाभारत एक जो है इसके इलावा इसमें जो है गरंथ में शाशन, कला और समानी रूप से जीवन के नैतिक और आचार संबन्दी सिध्धानतों पर जोर दिया गया है और अब है भगवत गीता भगवत गीता महाभारत का अंश है लेकिन हर द्रिष्टी से यह अपना अ अपमी परिपोर्ण है और इसकी रचना बहुत काल से पहली हुई है इस कावी की रचना लभग धाई हजार वर्ष पहले की गई इस रचना को आज भी संपुर्श रद्धा के देश्टी से देखा जाता है इसकी रचना में जो है आधुनिक युग के जो विचारक है तिलक अरविंद घोष वर गांधी जी ने अपनी विचारों का आधार गीता को ही बनाया और अन्य लोगों ने भी हिंसा और युद्ध काक्षेतर इसी के आउचित के आधार पर निश्चित करते हैं और गीता में हमें ऐसी जीवन्त चीज मिली है जो आध्यात्मिक और अन्य समस को सुलजान में मददगार साबित हुई है और प्राचीन भारत में जीवन और कर्म की क्या हस्तिती थी यह जो है बुद्ध के काल से पहले की कहानी हमें जातक कथाओं में मिलती है जातक कथाओं में उस समय का वर्णन है जब भारत की दो प्रधान जातियों द्रविणों का आर्यों में मिलन हो रहा था उस समय ग्राम सभाएं एक निशित सीमा तक स्वतंत्र थी और आमधनी का मुख्य शुरोत लगान था यानि लगान से ही जो है वो आमधनी होती थी यानि की पैसा मिलता था और यहां पे भारत में जो है लिखने का प्रचलन बहुत पुराना है पा कामी लीपी से ही देवनागरी तथा अन्य लीपियों की उत्पत्ती होई है छटी या सात्वी शताप्ती में पाड़िनी ने संस्कित भाषा में प्रसिध व्याकरण की रचना की इसे आज भी संस्कित व्याकरण का आधिकारिक क्रंथ माना जाता है महाकावियों के यूग म तो जो है वनु में इस्थिती विश्वेद्यालियों तथा महाविद्यालियों का भी वर्णन मिलता है और चरक समराथ कनिश्कि के दरबाद में राज बैद्य थे और उनकी पुस्तक में अनिक रोगों के ilाज का वर्णन है शल्य प्रसिक्षन के दौरान मुर्दों की चीर फार्ड कराई जाती थी सुश्रुत द्वारा अंगों को काटना पेट काटना और प्रेशन से बज्जों को जर्म दिलाना आधी का वर्णन है और बुद्ध में लोक प्रशलित धर्म अंध विश्वास कर्म कांड और पुरोही प्रपंच पर हमला करने का साहस था और उनका आग्रह तर्क, विवेक, अनुभव और नातिक्ता पर था बुद्ध ने वर्ण विवस्था परवार नहीं किया लेकिन संग विवस्था में इसे जगह नहीं दी गई वर्ण विवस्था के विरोध में समय समय पर इन्हों ने अपनी आवाज बुलंद की लेकिन भारत में इसकी जड़ें और भी मजबूत होती चली गए जैन धर्म जाती विवस्था के प्रती सहिश्णू था और स्वैम को उसी के अनुरूप ढाल लिया था इसलिए आज भी हिंदू धर्म की शाखा के रूप में जिवित हैं दूसरी ओर बहुत धर्मने जाती विवस्था को स्वीकार नहीं किया यह अपने विचारों तथा तिष्टिकोन में स्वतंत्र रहा और बुद्ध की पधती मनोवयग्यानिक विश्डेशन की पधती थी चंद्रगुप्त और चाडग के जो है यह मौरे सामराजे के स्थापना में इन्होंने अपना योगदान दिया और उनमें जो है दोनों मगत के शक्तिशाली राजा नंद द्वारा निकाल दिये गए थे चंद्रगुप्त मौरे और उनके मित्र मंत्री और सलाहगार चाडग के चंद्रगुप्त की मुलाकात सिकंदर से हुई और सिकंदर की मृत्यू के पशाद दो वर्ष के अंतराल में ही पाटली पुत्र पर अधिकार करके चंद्रगुप्त ने मौरे सामराजे के स्थापना की चाड़क के यानि कोटल ने अर्थ शास्त्रगी रचना की जो राजनीती की महत्वपुन पुस्तक है इस पुस्तक में व्यापार, वाणिज, कानून, नियायालय, नगर व्यवस्ता, सामाजी, कृती, रिवाच, विवाह, तलाक, क्रिशी, विध्वा विवाह, लगान, दस कारियों जन गरना आदिका वर्णन है, इसमें विध्वा विवाह और विशेस परिस्तितियों में तलाक को भी मागनिता दी गई है, यानि उन्नत राजी की नियुचंद्रगुप्त मौरे ने रखी, और राजया विशेक के समय राजा को इस बात की शपत दिलाई जाती थी कि वह प्रजा की सेवा करेगा, तथा प्रजा के हित एवं इच्छा को ध्यान में रखेगा, यदि कोई राजा अनीती करता है, तो उसकी प्रजा को अधिकार है कि उसे हटा कर किसी दूसरे को उसकी जगा बैठा दे, और अशोक, इसके बाद अशोक का वर्णन आता है, चं शिमुत्तर प्रदेश का शाशक था, जिसकी राजधानी तक्ष शिला थी, और इस समय तक इस सामराजे का विस्तार मध एशिया तक हो चुगा था, और अशोक संपुन भारत को एक शाशन विवस्ता में लाना चाहता था, भारत को एक शाशन विवस्ता प्रदान करने के ल और कलिंग के लोगों ने बहादुरी से युद्ध किया लेकिन अशोग की सेना विजही हुई इस युद्ध में लाखों लोग मारे गए तथा घायल हुए जब इस बात की खबर अशोग को मिली तो उसे बहुत गलानी हुई और उसे युद्ध से विरप्ती हो गई तथा वह बहुत धर्म का अन्याई बन गया अशोग के कारियों और विचारों की जानकारी हमें शिलालेखों से मिलती है जो पूरे भारत वर्ष में उपलब्ध है तो यहाँ पर हम लोग कुछ कठिन शब्दों को देखेंगे जिसमें की यहाँ पर सार्वभौमिक कार्थ है सभी के लिए सभी के लिए और इसके अलावा जो कठिन शब्दों और आए है इसमें जो है बाकी चीर नवीन कार्थ है चीर नवीन पुराना लेकिन सदैर नया और इसके बाद यहाँ पर संकल्पना यानि कल्पी दूप कार्पनिक रूप जो है भौतिक वाद जीवन की वास्तिविक्ता में विश्वास करना जीवन की वास्तिविक्ता में विश्वास करना सम मिशन कार्थ है मिला हुआ यह थार्थ वादिकार्थ सत्तिथा के धरातल पर और इसके बाद है अन्वरत अन्वरत मतलब लगातार साम्प्रदाई कार्थ होता है धर्म से संबन्देद साम्प्रदाई का धर्म से संबन्देद तो इस तरह से यहां पर कुछ कठिंग शब्द हम लोगों ने देखा और इसमें जो बहुत सारे शब्द ऐसे भी आए हैं जैसे कि सफर नामा यानि कि यात्रा का वितांत पौराडिक मतलब पुराना प्राचीन जो कठाएं होती है और विराठ का अर्थ होता है बड़ा और अनमोल जैसे कि बहुमुल्य असाराबोर भरा हुआ उससे तर और दुविधा ग्रस्त यानि कि किसी बात का निर्ण ना करपाने की इस्थिती में होना जो है वो दुविधा ग्रस्त होता है और संकट काल मतलब मुसीबत का समय काल कहते हैं समय को और संकट मतलब मुसीबत तो इस तरह से यहाँ पर कुछ शब्द हम लोगों ने गठन शब्दों को देखा और इसमें जब अशुक की विरक्ती हो गई युद्ध से खुन खराबा देखकर इतनी लोगों का जो है जो मारी गए और घायल हुए उसके बाद अशुक ने बौध धर्म को स्विकार कर लिया और बुद्ध की सिक्षा के प्रभाव से उसका मनहिंसा को छोड़ कर जन कल्यान कारी कारी करने की और आगे बढ़ा इसके बाद उसने बुद्ध धर्म के नेमों का उत्साह पुर्वक पालन करना शुरू कर दिया उसने अपने एक संदेश में कहा है कि वह हत्या या बंदी बनाय जाने को सहन नहीं करेगा उसका कहना था कि सच्ची विजय करतव्य और धर्म पालन करके लोगों के दिल को जीतने में है यदि उसके साथ कोई बुराई करेगा तो वह जहां तक संभव होगा उसे झेलने का प्रयास करेगा उनकी इच्छा थी कि जीव मात्र की रक्षा हो लोगों में आत्म सहियम हो उन्हें मन के शांती और आनंद प्राप्थ हो स्वेम उसने बुद्ध की सिक्षा के प्रचार तथा प्रजा की भलाई वाले कार्य के लिए अपने आपको अर्पित कर दिया और स्वेम वह बहुत धर्माव लंबी था लेकिन सभी धर्मों का आधर करते थे तो ये अशोक ने बहुत अच्छी बात थी कि वो केवल बहुत धर्म का ही सम्मान नहीं करते थे बेलकि वो सभी धर्मों का आदर करते थे और सभी प्राणियों को खुश रखना चाहते थे और अशोक बहुत बड़े निर्माता भी थे उसने अनेक बड़ी इमार्तों का निर्मार कराया बड़ी बड़ी इमार्तों को बनाने में मदद के लिए विदेशी कारीकरों को भी रखा मुर्ती कला वा दूसरे अवशेशों पर भार्ती कला परंपरा की चाप इस पर स्रूरूप से दिखाई पड़ती है लेकिन इस्तंभू पर विदेशी चाप भी मिलती है 41 साल तक शार्षन करने के बाद 232 में अशोक किमरित्य हुई उसका नाम आदर के साथ लिया जाता है उसने अनेक महान कारे किये जिनके कारण उनका नाम वोलगा से जापान तक आज भी आदर के साथ लिया जाता है तो इस तरह से यह हमारी संस्कृती जो है यह समन्वे की संस्कृती है और इसमें जो है बहुत सारे ऐसे जो सिंदु घाटी की सभिता के माध्यम से हम देख पाते हैं तो ये सभी जो है इतिहास में ये सभी बहुत महतोपुन जो है इनकी बारे में लिखा हुआ मिलता है और इस तरह से ये अशोक के समय तक इसका हमारे देश पर जो है बहुत धर्म का विशेश प्रभाव आ गया था और इस तरह से प्राचिन भारत में जीवन और कर्म जो है वो मनुश्य को बहुत सारे जो है ऐसे ग्रंथते ऐसी किताबें जिसके माध्यम से हमें उसके बारे में जानकारी मिलती है तो इस तरह से पहले के जो समराठ हुआ करते थे वे अपने प्रजा का बहुत ध्यान रखते थे और उन्हें जो है इससे उन्होंने प्रजा के सुरक्षा के साथ साथ बहुत सारे भावनों का निर्माण इमारतों का निर्माण भी कराया और मुर्तिकला और दूसरे जो अवशेशों पर लिखे हुए मिलते हैं जो अवशेश हैं उस पर उनमें जो विदेशी च्छाप दिखाई देती है उससे ये पता चलता है कि अशोक ने विदेशी कारीगरों को भी अपने हां काम दिया और उनसे जो है निरमाड कराया तो इस तरह से इस पार्ट की माध्यम से इन सब जेजों के बारे में हमें जानकारी प्राप्थ होती है तो इसी के साथ आज का वीडियो यहीं समाप्ध करते हैं और अगले वीडियो में इसका हम लोग प्रश्ण उत्तर करेंगे तो सभी को धन्यवाद